हेलो दोस्तों, welcome back to our channel corporate Kahani. तो आज मैं बात कर रहा हूं दोस्तों infosys के बारे में। infosys ने रिसेंटली एक नया अपडेट दिया है regarding their work from home policy. तो गाइज आपको मालूम ही है कि work from home policy और ये रिमोट work culture हमारे कोविड के आने के बाद से ही स्टार्ट हुआ था। तो इसकी वजह से पूरी दुनिया work from home पर चली गई थी। फिर धीरे धीरे जो कंपनीज़ हैं, जब कोविड ख़त्म होने लगा तो कंपनीज़ वापस से स्टार्ट हो गई हैं, अपने ऑफिस में बुला रही हैं लोगों को। TCS जैसी कंपनी तो काफ़ी फोर्स कर रही है अपने एम्प्लॉयज़ को कि भाई वापस आओ, वापस आओ। तो इसी टाइम पर infosys ने कहा था कि हमारी जो टीम है वो हाइब्रिड पर काम करेगी और काफ़ी सारे प्रोजेक्ट्स work from home भी रहेंगे। तो एक काइंड ऑफ रिलैक्सेशन था infosys एम्प्लॉयज़ के अंदर। उनको लग रहा था कि शायद उनका work from home बच जाएगा, लेकिन गाइस एक नया फैसला infosys ने लिया है, वो इंडियन एम्प्लॉयज़ के लिए नहीं लिया है, जो इंडिया में एम्प्लॉयज़ हैं। तो आप अभी आराम कीजिए, आपको कोई दिक्कत करने की ज़रूरत नहीं है, आपको ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन गाइस जो कनाडा और अमेरिका के एम्प्लॉयज़ हैं infosys के, जिनकी लाइक संख्या या जिनके नंबर्स थर्टी वन थाउजेंड के करीब हैं वहाँ पर, तो उन सबको infosys ने स्ट्रिक्टली ये कहा है कि आपको work from office करना ही पड़ेगा। तो बेसिकली work from office उन्हें क्यों बुलाया जा रहा है इतना फोर्स करके, इसका थोड़ा सा मतलब हमें समझ में नहीं आया। मे बी वहाँ पे उनके कुछ रीजंस होंगे इस वजह से वो बुला रहे हैं। तो उसी तर्ज पर अगर वो कुछ दिनों में अपना फैसला बदल दें, infosys भी अपने एम्प्लॉयज़ को वापस से ऑफिस बुलाने लगे, तो हो सकता है ये भी पॉसिबिलिटी आ सकती है। लेकिन अभी ऐसी पॉसिबिलिटी नहीं आई है थैंकफुली। तो अभी आप लोगों को आराम से रिलैक्स करने की ज़रूरत है अगर आप work from office होम कर रहे हैं तो। तो मेरा ये वीडियो बनाने का यहाँ पर यही मकसद है गाइज। कई लोगों को क्या होता है, चार पांच ऑफर्स आते हैं, तो उनमें से वो अगर एचआर से पूछते हैं कि सिंपल सा क्वेश्चन पूछते हैं कि भाई हमें work from home दोगे, तो कई बार मैंने देखा है, आप लोगों ने भी शायद फील किया होगा, कई सारे एम्प्लॉयज़ जो हैं, कई सारे कॉलीग्स हमारे जिनको ऑफ़र मिलता है infosys जैसी कंपनी से, तो एचआर उसमें कहती है कि आपका work from home ही रहेगा परमानेंट। कई लोगों को देखा है मैंने, एक आध मेरे दोस्तों को भी उन्होंने बोला है कि infosys का work from home ही रहेगा या तो हाइब्रिड रहेगा, इस तरह से बोला है। तो अगर आपके पास कई सारे ऑफर्स हैं, अगर infosys कर रही है, कह रही है कि work from home ही रहेगा, तो यहाँ पर अभी सोचने की ज़रूरत आ गई है कि हो सकता है आपका वो जो work from home वाला क्लाउज है वो चेंज हो जाए, वो पॉलिसी थोड़ा दोनों में चेंज हो जाए, क्योंकि इन्होंने कनाडा और यूएस में इम्प्लीमेंट किया है, तो हो सकता है धीरे धीरे यहाँ भी इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। आई मे बी रॉन्ग, मेरी बातें गलत भी हो सकती है, मैं कोई <laughs> भविष्यवाणी नहीं कर रहा हूँ, बस मेरा एक थोड़ा सा स्पेकुलेशन है। तो यही चीज़ मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताना चाह रहा था।
तो ये वाली प्रॉब्लम अगर आपको आ जाएगी, मान लीजिए एक सिनेरियो ले लीजिए कि अगर आपका ऑफ़र लाइक आपको इन्फो लाइक infosys से 28 लाख का मिला है, किसी और कंपनी से जो कि work from home नहीं दे रही है या हाइब्रिड के लिए बुला रही है, तो उनकी तरफ से आपको 30 लाख मिला है, तो आपने infosys को चुन लिया। जब आपने infosys को चुन लिया तो वो कुछ दिनों में work from home policy हटा दे, फिर हाइब्रिड में चले जाएं आप, तो आपको 2 लाख का नुकसान हो जाएगा। <laughs> तो इसीलिए मैंने सोचा कि आप लोगों को बताता हूँ। तो इस तरह से आपको सोच लेना है, जो work from office वाला जो सिनेरियो है अब यही चलने वाला है कुछ दिनों में। इस चीज़ को भी आपको अपने ध्यान में रखना है, नहीं तो क्या होगा, आपको वही मायूसी हाथ लगेगी, क्योंकि मेजर जितनी कंपनी है वो 70 to 80% companies work from office पर आ गई है। TCS जैसी कंपनी जिसने ये वादा किया था अपने एम्प्लॉयज़ से कि आपको 25-25 मॉडल पर डाल दिया जाएगा, सारे ऑफिसेस ऑलमोस्ट वेकेट कर दिए जाएंगे, तो TCS बहुत बुरी तरह स्ट्रिक्ट हो गई है। कई जो एम्प्लॉयज़ हैं उन्होंने मुझे बताया कि मैनेजर उनको लाइक बहुत गलत तरीके से बात कर रहा है, कह रहा है कि तुम्हें आना ही पड़ेगा ऑफिस, नहीं आओगे तो तुम्हें बहुत सारा प्रॉब्लम हो सकता है। एक बंदे को बोला कि क्लाइंट एंड से अगर फोर्स आ रहा है तो तुम्हें आना ही पड़ेगा, नहीं तो अगर तुम पर कोई एक्शन होगा, एस्केलेशन होगा या इस तरह का होगा, तो आपको कोई मैनेजर बचा नहीं पाएगा, ऐसा भी धमकी दिया जा रहा है। तो इस लेवल की स्ट्रिक्टनेस आ गई है TCS जैसी कंपनीज में। तो इन सब को देखते हुए ये जो infosys ने किया है कनाडा और अमेरिका में, हो सकता है TCS भी ये वाली पॉलिसी, 5 डेज़ वाली पॉलिसी कुछ दिन में ले आए और इसको देखकर बाकी और सारी कंपनीज भी ले आए। तो ओवरऑल ये है गाइस, work from office वाले दिन अब बिल्कुल अच्छी तरह से चालू हो गए हैं, एकदम ट्रैक पे आ गए हैं, और work from home वाले दिन अब ख़त्म होते नज़र आ रहे हैं। तो जब भी आपको ऐसा ऑफ़र मिले जिसमें ये चीज़ें बताई गई हो कि work from office नहीं दिया जाएगा, work from home ही दिया जाएगा, इन एम एन सीज से खासकर, अगर आप स्टार्टअप में जा रहे हैं तो वो अलग चीज़ है, या फिर प्रोडक्ट बेस्ड में जा रहे हैं तो अलग चीज़ है। इवन प्रोडक्ट बेस्ड भी ऐसा कर रही है। अभी सम टोटल से मुझे एक न्यूज़ मिला था, सम टोटल एक कंपनी है जो लर्निंग सॉल्यूशन बनाती है, वहाँ के एक अंदर के एम्प्लॉय ने मुझे ये न्यूज़ दिया था कि उन लोगों को भी बोला गया है कि आप अपनी सिटी अपडेट <laughs> कर दो अपने पोर्टल में, और अगर आपकी सिटी में ऑफिस है तो आपको मैंडेटरीली 3 डेज़ को जाना पड़ेगा। तो फिर मतलब समझ सकते हैं कि उस लेवल की कंपनीज भी जो कि 100% work from home रखती है, वो भी ये कह रही है कि आप ऑफिस में आइए, क्योंकि ऑफिस कल्चर भी ज़रूरी है, ऐसा वो बोल रहे हैं। पता नहीं वहाँ पे कैसी लर्निंग होती है। हाँ, लर्निंग होती है, उन लोगों के लिए ज़रूर लर्निंग होती है जो कि फ्रेशर हैं, क्योंकि फ्रेशर्स को क्या होता है कि वो आ, सीखने वाले होते हैं, अगर उनके साथ कोई सीनियर कॉलीग होता है तो उनको वो बोलते बोलते ही अगर वो उनके साथ लंच भी कर रहा होता है तो भी उसको कई चीज़ें सिखा देता है। लेकिन वो एम्प्लॉयज़ जो सब कुछ जानते हैं और उनको हर चीज़ की नॉलेज होती है, उनके लिए मेरे ख्याल से उतना ज़रूरी नहीं है work from office. तो वर्क फ्रॉम फ्रेशर्स के लिए तो काफ़ी अच्छा है, मतलब फ्रेशर्स को काफ़ी कुछ सीखने को मिलता है। लेकिन जो एम्प्लॉयज़ लाइक जो नहीं हैं इस लेवल के, जो सीनियर नहीं हैं, उनके लिए थोड़ा सा मतलब बहुत ज़रूरी भी है ऑफिस। लेकिन वो लोग जो कि काफ़ी सीनियर हैं, काफ़ी बड़े प्रोजेक्ट को होल्ड कर रहे हैं, काफ़ी बड़ा बड़ा काम कर रहे हैं, तो मेरे ख्याल से उनको इस तरह से फोर्स करके ऑफिस बुलाना सही नहीं है। इसका रीज़न गाइज ये सिंपल है कि जैसे सिटी लाइक बैंगलोर है, यहाँ पर अगर आप मान लीजिए इलेक्ट्रॉनिक सिटी एक जगह है, वहाँ रहते हैं, वहाँ से आपको अगर वाइट फील्ड आना पड़ेगा तो आपको डेढ़ से दो घंटे की ड्राइव करनी पड़ेगी कार से, या बस से आएंगे तो तीन घंटे लगेंगे। तो ओवरऑल क्या होगा, आपका तीन तीन छः घंटा ट्रैफिक में या इधर उधर में बर्बाद हो जाएगा। तो इसलिए उन लोगों को तो हमें हमारे ख्याल से नहीं बुलाना चाहिए। काफ़ी मैनेजर्स लोगों का work permanent work from home ही भी है और वो कर भी रहे हैं ईजीली, उन्हें कोई दिक्कत नहीं हो रही है। लेकिन आ, बाकी लोगों को बुलाया जा रहा है। तो ये वाला कल्चर फिर बैक टू ट्रेंड हो रहा है। तो infosys के इस स्टेप से बाकी कंपनीज में भी इफेक्ट होगा और work from office start हो जाएगा हर जगह। ट्रैफिक जो अभी लग रही है लाइक सेवेंटी एटी परसेंट, वो अब और हंड्रेड परसेंट हो जाएगी काफ़ी अच्छे तरीके से। तो यही था गाइस सिनेरियो जिसमें इसको मैंने बताने की आप लोगों को कोशिश की। अगर आप ऑफ़र ले रहे हैं infosys का तो एक बार से रिकंसीडर करिएगा। अगर आपको कोई डाउट हो तो आप हमारे इस लिंक पर पूछ सकते हैं, और इसके अलावा कुछ कोई ऐसा डाउट हो जो आप पब्लिकली पूछ सकते हैं तो ऑब्वियसली आप कमेंट में हमसे पूछें, मैं आपको आंसर करने की कोशिश करूंगा। काफ़ी लोग हमारे अच्छे अच्छे सब्सक्राइबर्स हैं, काफ़ी सीनियर लोग हैं, वो लोग भी आपको रिप्लाई देते हैं और देंगे भी होपफुली, ताकि एक अच्छा फोरम बन सके यहाँ पर भी। इसके अलावा गाइज मैंने एक ग्रुप भी बनाया है फेसबुक, तो उसका भी लिंक मैं यहाँ डाल दूंगा, आप उसको भी ज्वाइन कर लें। मैं टेलीग्राम पे भी नेक्स्ट वीडियो तक एक ग्रुप बनाऊंगा, वहाँ पर भी एक डिस्कशन फोरम टाइप का रहेगा जिसमें सारे डाउट्स इन कंपनीज़ के बारे में हम लोग क्लियर करने की कोशिश करेंगे। तो गाइज़ यही था आज का वीडियो, मिलते हैं अगले वीडियो में, जानते हैं नेक्स्ट टॉपिक के बारे में। Thanks for watching, bye bye.